आमादमी पार्टी में एक बार फिर बवाल मच गया है के जिवाल के अकाली नेता बिक्रम मजीठिया से माफी मांगने से आमादमी पार्टी के कई नेता नाराज है आम आदमी पार्टी पंजाब की अध्यक्ष भगवंतमान ने इसी नाराजगी के चलते अपने अध्यक्ष पत से स्तीफा दे दिया है हालांकि भगवंतमान अभी भी पार्टी में बने हुए है आम आदमी पार्टी से राजसभा सांसत संजे सिंग ने कहा कि मैं अपनी बात पर कायम हूँ की मजीठिया ड्रग डीलर है पंजाब विधानसभा चुनाओ के दौरान आम आदमी पार्टी ने ड्रग्स का मुद्दा जोर शोर से उठाया था केजडिवाल ने चुनाओ के दौरान बिक्रम मजीठिया पर आरोप लगाये थे कि वह ड्रग्स कारोबार में शामिल है आम आदमी पार्टी के नेताओं के खिलाफ देश भर में 20 से ज़्यादा मानहानी के मामले दर्स है सूत्रों के मुदाबिक केजडिवाल को रोजाना अदालत में घंटों बरबात करने पड़ रहे है इन मुकदमों से पार्टी और दिल्ली सरकार का कामकाच प्रभावित हो रहा है इसी के चलते अब आमादमी पार्टी ने इन सारे मुकदमों को निप्टाने का फैसला किया है लेकिन केजडिवाल के इस फैसले से आमादमी पार्टी में एक बार फिर बवाल मच गया है